नमस्कार दोस्तों, political netaji में आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सब ठीक होंगे। दोस्तों, आज मैं स्टेशन मास्टर के सैलरी स्लिप के बारे में डिस्कशन करने वाला हूँ। देखिए, अगर इस सैलरी स्लिप के हिसाब से आप देखते हैं तो लेवल सिक्स का एम्प्लॉय होता है station master. Increment as usual आप देख रहे होंगे, इंक्रीमेंट डेट रहती है एक जुलाई 2021। सभी एम्प्लॉयज़ का जुलाई 2021 में ही इंक्रीमेंट होता है। इसके हिसाब से आप देख रहे होंगे ग्रॉस पे sixty four thousand sixty five और अगर डिडक्ट करने के बाद fifty nine thousand one hundred sixty seven rupees है। Recoveries four thousand eight hundred ninety eight rupees का किया गया है। बेसिक पे thirty nine nine double zero है क्योंकि चार साल की सर्विस हो गई है। इसमें डियरनेस allowance है six thousand seven hundred eighty three rupees है, जो कि होना चाहिए था ग्यारह हज़ार एक सौ बहत्तर, जैसे कभी ट्वेंटी एट परसेंट का डिक्लेयर किया गया है डीए, लेकिन अभी मिल रहा है सत्रह परसेंट ड्यू टू कोरोना। केंद्रीय केंद्र सरकार ने केंद्रीय कर्मचारी का जो फ्रीज़ किया हुआ है डीए। इसके बाद एच आर ए, चूँकि ये ए क्लास सिटी का एच आर ए है तो नौ हज़ार पाँच सौ छिहत्तर रुपये, वैसे ही बी और सी क्लास का रहता है। तो इसमें भी जैसे ही आपका पच्चीस प्रतिशत से डीए बढ़ता है, तो मैंने एक वीडियो में बताया हुआ है कि ये भी आपका एच आर ए जो है आठ, सोलह और चौबीस के जो रेशियो में है वो नौ, अठारह और सत्ताईस के रेशियो में चला जाता है, यानी ये सत्ताईस परसेंट यानी दस हज़ार आठ सौ के आसपास हो जाएगा। ट्रांसपोर्ट अलाउंसेस forty two one two है, जो कि आपको अगर आप सी क्लास सिटी का देखिएगा तो इक्कीस सौ छः रुपये रहता है उसका। उसके बाद नाइट ड्यूटी अलाउंसेस, यानी नाइट आपका जितना होता है उस हिसाब से यहाँ दो हज़ार तीन सौ चौंतीस है। नॉर्मली दो हज़ार, अट्ठारह सौ, बाईस सौ इसी हिसाब से नाइट ड्यूटी रहता है, क्योंकि आठ या नौ नाइट आप पूरे महीने में करते हैं। इसके बाद अगर आपका कोई नेशनल हॉलीडे आ रहा है तो नेशनल हॉलीडे आ रहा है, आप वर्क करें ना करें, भले आप उस दिन रेस्ट में हैं, but six thirty rupees national holiday का आपको एक्स्ट्रा दिया जाता है। अब इसमें से डिडक्शन, अगर हम डिडक्शन की बात करें तो एक रेलवे एम्प्लॉयज़ इंश्योरेंस स्कीम में तीस रुपये का डिडक्शन होता है। इसके बाद आपका जो एन पी एस का पेंशन है उसमें टेन परसेंट का डिडक्शन आपकी तरफ से होता है, और ये तो पता ही होगा कि चौदह परसेंट का ऐड उसमें केंद्रीय कर्मचारी करती है। और अगर आप महाराष्ट्र में हैं, इसलिए अगर आप महाराष्ट्र में हैं तो प्रोफेशनल टैक्स दो सौ रुपये एक्स्ट्रा डिडक्ट किया जाता है। तो ये सारे डिडक्शन और एडिशन के साथ sixty four thousand sixty five है ग्रॉस और नेट सैलरी fifty nine one six seven. हाँ, जुलाई के बाद अगर डीए बढ़ जाता है तो ये अबाउट सेवेंटी होगा। ये फोर इयर्स के किसी स्टेशन मास्टर के जॉब के बाद का सैलरी और इंक्रीमेंट वगैरह है। इसके रिगार्डिंग अगर आपको कोई भी क्वेरी हो तो आप पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में, मैं सॉल्व करने का प्रयास करूंगा। और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।